नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Devendra Mahadeva यूट्यूब चैनल पर। आज की क्लास हमारी प्रत्यय की है, संस्कृत व्याकरण पढ़ रहे हैं हम, उसमें प्रत्यय पढ़ रहे हैं और प्रत्यय का आज जो क्लास रहेगी आपकी अंतिम कक्षा रहेगी। यदि आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। यदि आपको लाइक करने में शर्म आ रही तो मत करना, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन दोस्तों में शेयर करना ताकि वो भी जो है इस कक्षा का लाभ ले ले सके। तो चलिए दोस्तों, मैं समय बिना गवाए वीडियो को शुरू करते हैं हम। इससे पहले हम पढ़ चुके हैं कृत प्रत्यय और कृत प्रत्यय हमारे समाप्त हो चुके हैं। और कल की कक्षा में जो हमने पढ़ा था तद्धित प्रत्यय में मतुप प्रत्यय और आपका इन्हीं प्रत्यय, इन्हीं प्रत्यय के साथ साथ हमने इसके नियम बने थे, मत, मतुप प्रत्यय के नियम देखे थे, इन्हीं प्रत्यय देखा था, त्व देखा था और तल प्रत्यय देखा था। यदि आपने ये सारे प्रत्यय नहीं पढ़े हैं और इससे पहले वाले प्रत्यय भी नहीं पढ़े हैं तो आपको जो है इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में सारे वीडियोस की लिंक मिल जाएगी और इसके साथ ही मैंने इसकी प्लेलिस्ट भी बना दी है, वहाँ से आप सारे वीडियोस देख सकते हैं। उसके बाद ही ये वाला वीडियो देखें ताकि आपको सारे video continue one by one जो प्रत्यय समझ में आए और किसी में कोई कन्फ्यूज़न ना हो। तो चलिए दोस्तों, आज की जो क्लास है हमारी प्रत्यय की वो स्टार्ट करते हैं। और आज का जो प्रत्यय हमारा ठक प्रत्यय, ठक प्रत्यय की बात करेंगे, यहाँ पर चर्चा करेंगे। ठक प्रत्यय आज का चौथा प्रत्यय है, यानी कि इससे प्रत्यय हमने तद्धित प्रत्यय में तीन प्रत्यय देख चुके हैं। आज हम पढ़ेंगे ठक प्रत्यय। और ठक प्रत्यय से मैं बता दूं आपको, यहाँ पर कुछ भी नहीं है, बहुत ही सिंपल प्रत्यय है ये, आपके लिए डरना नहीं किसी भी प्रत्यय से, बहुत सिंपल है और इसको थोड़ा आसानी से थोड़ा समझने की कोशिश करोगे तो आसानी से समझ में हो जाएगा। और ये एक साथ आप एक एक दो दो जैसे पढ़ते जाओगे तो सारे मेमोरी में स्टोर होते जाएंगे, बाद में जब ज़रूरत पड़ेगी तो वो आसानी से बन जाएंगे। तो चले दोस्तों शुरू करते हैं आज का प्रत्यय। यहाँ पर इसका पहला पॉइंट दिया हुआ है, देखिए, ठक प्रत्यय का प्रयोग भावा भाववाचक संज्ञा से बनाने के लिए होता है। शब्द के साथ जुड़ने पर ठक के ठ के स्थान पर एक आदेश होता है। बात समझ में है क्या? ये जो ठक है आपका, ठक का जो ठ दिख रहा है यहाँ पर क्या आ जाएगा आपका, एक का स्थान हो जाएगा। अब क तो है इस संज्ञक, इसका क्या हो जाएगा लोप, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये रहा आपका ठक, और ठक इस प्रकार से है, तो यहाँ पर ठक के स्थान ये जो ठ है इसके स्थान पर क्या हो जाएगा भाई आपका, एक हो जाएगा। तो यहाँ पर जो भी जुड़ेगा आपका किसी भी शब्द के साथ में वो क्या जुड़ेगा आपका, एक जुड़ेगा, हमेशा सदैव ही ई जुड़ेगा। बात समझ में है क्या यहाँ पर, इतनी सी बात है। और नेक्स्ट पॉइंट इसका जो है इंपॉर्टेंट है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये बहुत ज़रूरी है ताकि आपको समझ में आए सारा।
नेक्स्ट पॉइंट ये है कि शब्द के प्रथम स्वर में वृद्धि हो जाती है, जैसे अ के, अ को आ, ई को ए, उ को औ हो जाता है, अर्थात यदि अच की वृद्धि होती है, काय की वृद्धि होती है? अच। और अच आपको पता है, अच किसको बोलते हैं भाई? अच बोलते हैं आपके स्वर को बोलते हैं। अगर आपको याद नहीं हो तो मैं बता दूं, अच आपके स्वर सारे अच कहलाते हैं। अच क्यों कहलाते हैं? वो चार सूत्र में आता है, इसलिए आयुर्ण रिलक एओड एओच, इसलिए उसको क्या बोला जाता है? अच बोला जाता है। यहाँ तक की बात समझ में आई सभी को? अब ये समझना आपकी ये प्रथम स्वर में वृद्धि, कौन सा प्रथम स्वर में वृद्धि होगी भाई? तो ये भी मैं आपको बता दूं, कोई शब्द है जैसे देखिए यहाँ पर धर्म, धर्म का प्रथम स्वर कौन सा रहेगा भाई? तो प्रथम स्वर आपको पहचान में आना चाहिए। ये रहा, मैं यहाँ लिख देता हूँ अलग से, ये रहा आपका धर्म। अब धर्म में प्रथम स्वर आप ढूंढो तो आप बताओ थोड़ा गेस करके, क्या आप बता पाए? चलो मैं बताता हूँ। प्रथम स्वर देखो, उसको अलग अलग कर लेते हैं। ध धन, अ धन, म सॉरी र धन, म धन, अ। बात समझ में आई क्या? तो यहाँ पर आपका प्रथम स्वर देखिए, यहाँ से यहाँ तक जो आपका दिख रहा है, इधर से जाएंगे हम, इधर से ही जाएंगे ना, तो इधर से जाएंगे हम, तो ये प्रथम स्वर कहाँ आएगा आपका? ये रहा, ये पहला व्यंजन और सेकंड पे आपका स्वर है। तो पहला स्वर कौन सा हुआ भाई? अ। तो जो पहला शब्द है उसी के साथ क्या क्या रहेगा आपका पहला स्वर। और जहाँ पर ये अगर आधा हो तो उसके बाद वाले में आपको मिलेगा स्वर। तो बात समझ में क्या, प्रथम स्वर में वृद्धि हो जाएगी। यहाँ तक बात क्लियर हुई। ये दो पॉइंट इसमें सिंपल सिंपल छोटे छोटे से पॉइंट थे, कोई दिक्कत नहीं, यहाँ तक किसी को होना भी नहीं चाहिए। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं इसको आगे। देखो इसकी सूची बनी हुई है, धर्म धन ठक, तो क्या लगेगा उसके साथ एक, तो क्या हो जाएगा धार्मिक। अस्थधन अस्थिधन ठक क्या हो जाएगा अस्थिक। इसी प्रकार से ये सारे देख लीजिए आप। सप्ताह धन ठक साप्ताहिक। नहीं तो आप पूछते हैं मुझसे कि ये जो है धार्मिक कैसे हो गया, धर्म से धार्मिक कैसे हो गया, तो मैंने आपको पहले ही बता दिया कि वो क्या हो जाएगा, उसमें प्रथम स्वर में वृद्धि हो जाएगी। तो प्रथम स्वर आपका यहाँ पर अ था, तो क्या हो जाएगा वो धार्मिक में जुड़ करके धार्मिक हो जाएगा। बात समझ में आई क्या? इसी प्रकार से अस्तिक, साप्ताहिक, सांस्कृतिक, आश्विक, साहित्यिक, लौकिक, दैनिक, यहाँ तक। चलो इसका स्क्रीनशॉट ले लो आप और इसको कॉपी में नोट करते चलना, ताकि आपको जो है एक कंप्लीट नोट हो जाए और उसको आप घर पे कर पाएँ। चलिए नेक्स्ट यहाँ पर देखते हैं हम, ये प्रत्यय समाप्त हो गए आपके, तद्धित प्रत्यय भी समाप्त हो गए। आज हम पढ़ेंगे स्त्री प्रत्यय। स्त्री प्रत्यय में भी जो इम्पोर्टेंट इम्पोर्टेंट प्रत्यय है वही पढ़ेंगे जो पूछे जाते हैं, मोस्ट इम्पोर्टेंट। तो चलिए दोस्तों, स्त्री प्रत्यय के बारे में मैंने आपको पहले भी बता चुका हूँ कि जो पुल्लिंग शब्द होते हैं उनके साथ कुछ प्रत्ययों को जोड़ करके उनको स्त्रीलिंग शब्द बना जाता है। ऐसे प्रत्ययों को स्त्रीलिंग प्रत्यय कहते हैं या फिर स्त्रीय प्रत्यय कहते हैं। तो स्त्री प्रत्यय की परिभाषा मैंने अपने शब्दों में दी है, आप यहाँ पर भी पढ़ लीजिए, थोड़ा समझ लीजिए। पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग बनाने के लिए जिन प्रत्ययों का प्रयोग किया जाता है उन्हें स्त्रीलिंग प्रत्यय कहा जाता है। जैसे कौन कौन से प्रत्यय भैया आपके? टाप, चाप, डाप, डीन, डिश, डीन, उड़, ती इत्यादि। तो यहाँ पर ये सारे प्रत्यय न देख कर देख करके हम सिर्फ इम्पोर्टेंट प्रत्यय देखेंगे जो आपको पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर पहला प्रत्यय आपका जो है वो आपका है टाप प्रत्यय। और टाप प्रत्यय की हम यहाँ पर बात करें तो इसका ये सूत्र है अजागतष्टाप सूत्र से आजादी गण में गिने गए शब्दों को और आकारांत पुल्लिंग शब्दों को स्त्रीलिंग बनाने के लिए टाप प्रत्यय का उपयोग किया जाता है। आकारांत की आप मेरे से पूछना मत, लेकिन फिर भी मैं बता देता हूँ कुछ नए स्टूडेंट के लिए। आकारांत मतलब कि अ, आपको मैंने बताया था संस्कृत में सारे शब्दों के साथ क्या लगा के बोलना है आपको भाई, कार लगा के बोलना है सारे जितने भी अक्षर है क ख ग घ इंग अ आ इ उ सब आकारांत इकारांत उकारांत है ना, इसी प्रकार से। तो आगे हम देखते हैं यहाँ पर कि ये जो शब्द आया है आज़ादी गण, तो गण यहाँ पर होते हैं दस टोटल संस्कृत में, और वो गण की बात कर रहा है और गण को पढ़ने की आ, मतलब बहुत डिटेल में बहुत ज़्यादा उसमें डीप में जाना पड़ेगा। बाकी मैं आपको गण बता देता हूँ कि गण दस कौन कौन से होते हैं, है ना, तो ताकि आपको जो है इसमें डाउट नहीं हो। ये आपके सामने जो मैंने लगाया है ये आपके गण है भैया, इसको बोला जाता है गण और धातुओं के विभाग बोला जाता है इनको। गण मतलब क्या? धातुओं के विभाग। संस्कृत में दस गण होते हैं। संस्कृत व्याकरण शास्त्र में लगभग दो हजार धातुएं हैं। प्रत्येक धातु किसी न किसी गण में पारंग पारंगणित परिगणित है। तो यहाँ पर ये दस गण है और ये दस गण को फिर और डिटेल में पढ़ना पड़ेगा। अभी सिर्फ ये देख लीजिए कि दस गण कौन कौन से हैं, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना और कौन कौन से गण में कितनी कितनी धातुएं हैं ये भी आपको याद करने की आ, मुझे लगता है ज़रूरत है, क्योंकि आ, अगर यहाँ से सीधा सीधा कोई सा क्वेश्चन पूछ ले कि भैया निम्नलिखित में से कौन से गण में पैंतीस धातुएं हैं, तो आप बता दोगे अगर आपको याद रहेगा तो स्वादि गण। तो यहाँ पर इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए आप। तो यह है आपके दस गण। आगे हम चलते हैं अपने टॉपिक पर, ठक प्रत्यय पर। तो हम यहाँ पर बात कर रहे थे टाप प्रत्यय की, और टाप प्रत्यय मैंने आपको आज़ादी गण बताया और गण बताए। तो आकारांत की बात हमारी हो चुकी है, आकारांत किसको बोलते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यह है कि इसमें जो आकारांत पुल्लिंग शब्द होते हैं उसको स्त्रीलिंग बनाना है। क्या बनाना है? स्त्रीलिंग बनाने के लिए टाप प्रत्यय लगाया जाता है भाई। उसको स्त्रीलिंग बनाने के लिए हम कौन सा प्रत्यय लगाते हैं? आपका टाप प्रत्यय लगाते हैं। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यह है कि टाप प्रत्यय की ट और प का लोप हो जाता है।
और केवल बचता क्या है? अ से बचता है। अतः टाप प्रत्यांत शब्द अकारांत स्त्रीलिंग बनाता है। अकारांत, ये देखिए, ये यहाँ पर था अकारांत और यहाँ पे अकारांत। बात समझ में क्या? अकारांत मतलब आपका अ और अकारांत मतलब आपका आ। बात समझ में क्या? अगर पुल्लिंग में है तो क्या हो जाएगा? अकारांत, और स्त्रीलिंग में क्या हो जाएगा? अकारांत। तो अकारांत पुल्लिंग को अकारांत स्त्रीलिंग बनाने के लिए टाप प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। बात समझ में है क्या यहाँ पर? और टाप प्रत्यय में ट और प का लोप हो जाता है, शेष क्या बचता है आपका? सिर्फ आ शेष बचता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर यह है इसका इंपॉर्टेंट कि टाप प्रत्यय से बने शब्दों के रूप चलते हैं भैया, रमा के भांति रूप चलते हैं। अब ये रूप मैं आपको बता चुका हूँ कि रूप कैसे चलते हैं, जैसे स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, इस प्रकार से इसके रूप चलेंगे। रमा का जो रूप है रमा, रामो, रमा, इस प्रकार से। तो इसको नेक्स्ट पॉइंट, ये तीनों पॉइंट यहाँ पर आपको क्लियर हो गए होंगे। तो अब हम बात करते हैं, जैसे यहाँ पर दिया है अजधन टाप, तो क्या हो गया? अजा। देखिए यहाँ पर क्या है आपका टाप, और टाप में क्या आ गया? टाप से आपका सिर्फ ट और प का लोप होकर बचा क्या सिर्फ आपका आ, और अजा, अज में क्या जुड़ गया? आ, तो क्या हो जाएगा? अजा। इसी प्रकार से चटक, चटका, इसी प्रकार से सारे ये बन जाएंगे। इसका आप स्क्रीनशॉट ले लीजिए। सुत, सुता, सुता, शूद्र, कनिष्ठा, प्रथमा, बाला, अश्वा, क्षत्रिय, अनुकूला, सुनया, अचला, कुशला, इसी प्रकार से ये सारे प्रत्यय से मिलकर के ये शब्द बने हुए हैं और इन सारे शब्दों को स्त्रियांत शब्द कहते हैं। बात समझ में आई क्या? एक नोट है इम्पोर्टेंट जो आपके लिए, उसको देख लीजिए आप। बहुत ही मतलब कि अगर पूछा गया परीक्षा में तो आप, आप कंफ्यूज हो जाओगे कि ये प्रत्यय तो है, टाप प्रत्यय हो ही नहीं सकता, दूसरा प्रत्यय लगा दोगे आप। तो ये एक नोट है, इसको आप देख लीजिए। टाप प्रत्यय जोड़ते समय यदि शब्द के अंत में क हो, कोई शब्द है उसके अंत में क्या हो? क हो, ये शब्द है उसके अंत में क्या है आपका? क दिख रहा है, और क से पूर्व अ हो, क के पूर्व में आपको अ दिख रहा है क्या? ये र है, मैं यहाँ पे अलग से बता दूंगा, अ हो तो अ के स्थान पर ई हो जाता है। ये बोलना क्या चाह रहा है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए, यदि किसी शब्द के अंत में क हो, ये रहा आपका कारक, ये आपका अंतिम शब्द, यहाँ पर क्या है आपका क, और क के पूर्व में अ हो, ये आपका र है, और र से मैं अ को अलग कर दूं तो ये क्या है आपका अ है, तो ये क से पूर्व में क्या आपका अ है, तो अ के स्थान पर ई आदेश हो जाता है, छोटा ई। तो मतलब र के साथ आप कौन सी मात्रा लगेगी आपकी? ई की मात्रा लगेगी। बात समझ में आई क्या यहाँ पर सभी को? सिंपल सा लॉजिक है। यदि किसी शब्द के अंत में क्या हो? क हो, और क से पूर्व क्या हो आपका?
अ हो तो अ कहाँ ढूंढेंगे हम? उससे पहले वाले शब्द में ढूंढेंगे भैया अ को। अगर अ है तो वो काय में चेंज हो जाएगा आपका? ए में चेंज हो जाएगा। और ई में चेंज हो जाएगा तो वो लगेगा किसके साथ? र के साथ लगेगा। और र के साथ लगेगा तो क्या बन जाएगा ये? यहाँ पर टाप प्रत्यय लगाया मैंने तो क्या हो जाएगा? यहाँ पर आ है आपका तो क्या हो जाएगा? कारक, कारिका। क्या हो जाएगा आपका? कारिका। बात समझ में आई क्या समझ में सभी को? देखिए यहाँ पर उसी प्रकार से हुआ यहाँ पर कारक धन टाप कारिका, नाटक धन टाप नाटिका, बालक धन टाप बालिका, अध्यापक धन टाप अध्यापिका, गायक धन टाप गायिका। तो ये था इसका नोट जो बहुत ज़रूरी है। नेक्स्ट प्रत्यय पर चलते हैं हम। अगला प्रत्यय आपके सामने है डिस प्रत्यय। सिद्ध गोरा विद्यच सूत्र से डिस प्रत्यय का विधान होता है, मतलब इस इस सूत्र से इसका विधान होता है, प्रयुक्त किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट इसमें ये, जिन प्रत्ययों से शकार का लोप हुआ हो ऐसे प्रत्ययों से बने हुए शब्दों से गोरादिगण के शब्दों से स्त्रीलिंग बनाने के लिए डिस प्रत्यय का प्रयोग हुआ था। अब यहाँ पर गोरादिगण गण की बात कर रहा है, वही गोरादिगण मैंने आपको बताया था अभी दस गणों में से एक गोरादिगण है। के शब्दों से स्त्रीलिंग बनाने के लिए डिस प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। आप आपको सिर्फ इतना रखना है कि शकार का लोप हो, शकार मतलब क्या आपका श, शकार मतलब आपका श, श का क्या हो जाए लोप हुआ हो, तो ऐसे शब्दों से बनने वाले शब्दों को डिस प्रत्यय का प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर ये याद रखना, डिस प्रत्यय में ड और श का, श की संज्ञा होकर लोप हो जाता है, केवल ई से बचता है। यहाँ पर देखिए ये वाला ई से बचता है, ये जो डिश है, ये जो डिश है, डिश में ये शकार है और ये डी है, इसका लोप हो जाता है और सिर्फ बड़ी ई की मात्रा आपके पास शेष बचती है, और ये शेष बचती है तो इसको किसके साथ लगाएंगे, शब्द के साथ लगाएंगे। इसीलिए डिस प्रत्यांत पद इकारांत स्त्रीलिंग पद कहलाते हैं। अब देखिए वहाँ पर हमने पढ़ा था अकारांत स्त्रीलिंग पद और ये इकारांत स्त्रीलिंग पद कहलाएगा, क्योंकि ये किसके साथ जुड़ा है, डिस प्रत्यय के साथ जुड़ा है। बात समझ में क्या, अगर छोटी की मात्रा लगेगी तो वो किधर चला जाएगा आपका टाप प्रत्यय में। यहाँ पर बड़ी की मात्रा की बात कर रहा है तो इस इकारांत स्त्रीलिंग पद कहलाएगा आपका। बात समझ में है क्या। देखिए यहाँ पर नेक्स्ट इसके बारे में कुछ प्रत्यय दिए गए, कुछ पॉइंट और दिए गए हैं शायद, या फिर हाँ एक और बात दी गई है इसके बारे में। डीप प्रत्यंत पदों का रूप नदी की तरह चलता है। ये डीप नहीं है, डिस है दोस्तों। डिस प्रत्यय प्रत्यंत पदों का रूप नहीं नदी की तरह चलता है, जैसे नर्तक धन डिस, तो क्या हो जाएगा नर्तकी। तो यहाँ पर देखिए डिस प्रत्यय में आपका सिर्फ ई बच रहा है, वो भी कौन सा बड़ा वाला, तो ये बड़ा वाला नर्तक क के साथ लग गई बड़ी की मात्रा। इसी प्रकार से यहाँ पर गोरा धन डिस गोरी, नट धन डिस नटी, माता मह धन डिस मातामही, चंद्रमुख धन डिस चंद्रमुखी। तो ये था आपका डिस प्रत्यय। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना।
आगे हम पढ़ेंगे जो है आपका डीप प्रत्यय। डीप प्रत्यय की बात हम करेंगे यहाँ, उससे पहले इसके इम्पोर्टेंट पॉइंट पर जाते हैं। वही ज़रूरी रहता है सभी प्रत्ययों में, क्योंकि उसको अगर अगर हमको ये तीन चार पॉइंट पता है तो हम प्रत्यय को आसानी से पकड़ लेते हैं, और अगर हमने उसकी जड़ों को पकड़ लिया तो हम कुछ भी कर सकते हैं। फिर अगर आपको उसकी नस नाड़ी के बारे में पता ही नहीं है तो आप कुछ नहीं कर सकते। कोई भी प्रत्यय लगा करके आ जाओगे, तुक्का मार करके आ जाओगे कक्षा में, और सॉरी परीक्षा में, और गया एक नंबर ऐसे ही चला जाएगा। तो यहाँ पर बात करते हैं डिप प्रत्यय के पहले पॉइंट की। डिप प्रत्यय के ड और प का लोप होकर ई से बचता है। तो अभी यहाँ पर कंफ्यूज नहीं होने का, सिर्फ इतना समझ लो, अभी पहला पॉइंट समझो, क्योंकि उसमें भी ई से बच रहा था और यहाँ पर भी ई से बच रहा है, लेकिन कुछ तो अलग होगा, इसलिए इनको डीप और डिस को अलग अलग रखा गया है। तो यहाँ पर देखते हैं अलग बात क्या है। डीप प्रत्ययांत पद इकारांत स्त्रीलिंग कहलाते हैं। हाँ भाई, इकारांत स्त्रीलिंग तो वो भी कहलाता था, कौन सा? डिश प्रत्यय भी आपका इकारांत स्त्रीलिंग कहलाता था और ये भी आपका इकारांत स्त्रीलिंग कहलाता है। इनका रूप भी नदी की तरह चलता है। देखिए दोस्तों, ये बात भी सेम हो रही है, उसका रूप भी नदी की तरह चलता था और इसका रूप भी नदी की तरह चल रहा है। नेक्स्ट पॉइंट यहाँ पर देखिए, टिड ढला नियम व्यशी प्रथमे दिगो आदि सूत्रों से डिस प्रत्यय का विधान होता है। तो देखिए दोस्तों, इन दोनों में कोई भी अंतर नहीं है, दोनों ही सेम टू सेम है और डिस प्रत्यय और डिन प्रत्यय में बहुत कंफ्यूजन होगा आपको। तो इससे पहले मैं आपको बता दूं यहाँ पर कुछ अलग पॉइंट जो आपके काम का है। यहाँ पर देखिए दोस्तों, नदधन डीप तो क्या हो गया आपका नदी, देवधन डीप क्या हो गया देवी। तो यहाँ पर कुछ भी अलग आपको नज़र नहीं आ रहा है, सेम टू सेम है, एक जैसे ही है। और इसको हम लगाएंगे तो अर्थ के आधार पर लगाएंगे दोस्तों डिप प्रत्यय को। अगर वहाँ पर ऑप्शन में ऐसा दिया जाएगा तो या तो डिश प्रत्यय होगा या तो डिप प्रत्यय होगा। बात समझ में आई क्या आपको? यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, दोनों ही सेम टू सेम है, कोई भी अंतर नहीं है, लेकिन यहाँ पर शकार का लोप होगा और वहाँ पर जो है आपका वहाँ पर आपका जो है डिप में प का लोप होगा और आपका ड का लोप होगा। बात समझ में आई क्या? दोनों में अंतर कुछ भी नहीं है, सेम टू सेम है दोनों। यहाँ पर कंफ्यूज होने वाली बात नहीं है, ऑप्शन में दोनों में से कोई एक दिया रहेगा या फिर दोनों दिए रहेंगे। इसी प्रकार से इसका भी स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, सेम टू सेम है दोनों के दोनों। गार्गी धन डिस गार्गी, कुमार धन डिस कुमारी। बात समझ में है कि यहाँ पर दोनों सेम टू सेम है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, डीप और डिस। आगे हम बात करते हैं आज का लास्ट प्रत्यय जो है डिन प्रत्यय। और डिन प्रत्यय की बात करते हैं, डिन प्रत्यय में क्या अलग है देखते हैं हम। पहला पॉइंट यहाँ पर डिन प्रत्यय का भी ड और न का लोप होकर ई से बचता है, यहाँ पर भी ई से बच रहा है दोस्तों। इस प्रत्यय से बने रूप भी इकारांत स्त्रीलिंग कहलाते हैं, अतः इनका भी रूप नदी की तरह चलेगा। सर्गल्य वाक्यो डिन एवं नर्गवाच्यो वृद्धिच से डिन प्रत्यय का विधान होता है। यहाँ पर डिन डिस और डीप तीनों ही एक जैसे ही प्रत्यय हैं, सिर्फ इसको अर्थ के आधार पर अलग अलग लगाना है आपको। यहाँ पर देख लीजिए दोस्तों, ब्राह्मण धन डीन ब्राह्मणी, सार्गल्व धन डीन सार्गवी, नर धन डीन नर नारी, नर धन डीन नारी। तो यहाँ पर जो है आपको मैं एक बात बता दूँ, जो मेरे अनुभव से बोलती है, बहुत ही समझने वाली बात है। यहाँ पर तीनों प्रत्यय सेम टू सेम है, कोई भी समस्या नहीं है। मतलब कि सारे शब्दों में जो स्टार्टिंग का ड है न का लोप, ड है श का लोप, और इधर जो आगे है आपका इसमें डीप में ड है और पका लोप, लेकिन दोनों सभी के रूप चलते हैं,
ਸਾਨੂੰ ਆਉਂਦਾ ਨੀ ਪਿਆਰ ਨਾਪ ਤੋਲ ਕੇ।
सभी के यहाँ पर रूप चलते हैं। और रूप चलने के साथ साथ ये जो है आपका घबराने वाली कोई बात नहीं दोस्तों, वहाँ परीक्षा में पूछा जाएगा तो ये तीन में से एक ऑप्शन देगा, सारे अलग-अलग तीनों नहीं देगा, और अगर तीनों देगा तो उपरोक्त सभी जरूर देगा दोस्तों, ये आप याद रखना, इसमें टेंशन लेने वाली कोई बात नहीं है, है ना। तो पेशेंस बना के रखो और आराम से पढ़ाई करो, स्टडी करो। सभी का बहुत बहुत धन्यवाद वीडियो देखने के लिए, और आशा करता हूँ कि आपके लिए आगे मैं लकार लेकर के बहुत जल्द आने वाला हूँ। तो अगले वीडियो में आ, मैं लकार लेकर के आऊँगा, तो उसको आप अगर पढ़ना चाहते हैं तो कमेंट करके ज़रूर बताएं। तो आज के वीडियो के लिए धन्यवाद दोस्तों, अगले वीडियो में फिर मिलते हैं। जय हिंद।